नमस्कार बच्चों, मेहता डिजिटल क्लास में आपका स्वागत है। हम संस्कृत की पाठ्य पुस्तक पढ़ रहे थे। हमने दो अध्याय आपके पढ़ लिए थे, सुभाषितम और विलस्य वाणी कदापि न श्रुत्वा। आज हम तीसरा अध्याय अर्थात आपके सिलेबस में जो चतुर्थ पाठ है उसको पढ़ेंगे। एक छोटा सा गीति काव्य है ये। तो सर्वप्रथम पाठ का नाम सदैवी पुरतो निदेहि चरणम। सदैवी पुरतो, हमेशा, पुरतो यानी बढ़ाना चाहिए, निदेहि चरणम अपने चरणों को, अपने चरण यानी जो पाद है, पैर हैं, उनको हमेशा आगे बढ़ाना चाहिए। इस प्रकार का ये पाठ है। तो श्रीधर भास्कर वर्गेकर नाम द्वारा विरचित प्रस्तुत गीत में चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आगे बढ़ने का आह्वान किया गया है। इसके प्रणेता राष्ट्रवादी कवि हैं और इस गीत के द्वारा उन्होंने जागरण तथा कर्मठता का संदेश दिया है। अर्थात श्रीधर भास्कर जी जो इसके लेखक हैं, उन्होंने चुनौतियों को स्वीकार करते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए और हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। एक प्रणेता और राष्ट्रवादी कवि हैं और इन्होंने जग जागरण और कर्मठता का इस गीत के अंदर संदेश दिया है। सर्वप्रथम हम एक बार इसको गीत का उच्चारण कर लेते हैं। चल चल पुरतो निदेहि चरणम सदैव पुरतो निदेहि चरणम गिरिशिखरे ननु निज निकेतनम विनेवयानम नरारोहणम बलम बलम स्वकीयं भवति साधनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम पति पाषाण विषम प्रखरा हिंसा पसव धरि परितो धोरा दुस् सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। जहति भीति भज भज शक्तिं विदेहि राष्ट्रे तदा अनुरुक्तिं कुरु कुरु सततं देह स्मरणं सदैव पुरतो निदेहि चरणम। तो ये आपका एक गीत गीत है, एक छोटे सा, चार जो पंक्तियां हैं, चार जो आपके श्लोक हैं, उनके माध्यम से लिखा गया है। तो इसमें कवि क्या संदेश देना चाह रहा है वो हम इस पाठ में पढ़ेंगे कि चल चल पुरतो निदेहि चरणम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। चल चल यानी चल चल यानी चलो चलो, पुरतो निदेहि चरणम, पुरतो का अर्थ होता है आपके आगे, निदेह यानी रखना, बढ़ाना, और चरणम यानी कदमों को। तो चलो चलो तुम अपने चरणों को आगे बढ़ाओ, चलो चलो तुम अपने चरणों को आगे बढ़ाओ। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, सदैव यानी हमेशा, पुरतो यानी पुरता यानी आगे, निदेह यानी बढ़ाओ, चरणम यानी चरणों को, हमेशा तुम अपने चरणों को आगे बढ़ाओ। यह आपका इसका अर्थ है कि चलो चलो अपने चरणों को आगे बढ़ाओ, हमेशा सदैव हमेशा, पुरतो निदेहि चरणम, अपने पुरतो यानी आगे, निदेह यानी बढ़ाना, चरणम यानी चरणों को, अपने चरणों को हमेशा आगे बढ़ाओ।
गिरिशिखरे ननु निज निकेतनम विनेव यानम नगारोहणम बलम स्वकीयम भवति साधनम सदैव पुरतो नगे निदेहि चरणम। गिरिशिखरे ननु निज निकेतनम, गिरिशिखरे का मतलब होता है पर्वत के शिखर पर, चोटी पर। निज निकेत ननु निज निकेतनम, ननु यानी निश्चित रूप से, निज यानी आपका, निकेतनम यानी निवास स्थान जो कह सकते हैं हम वह है, यानी निश्चित रूप से पर्वत के शिखर के ऊपर आपका निवास स्थान है। विनेव यानम नगारोहणम, विनेव विना एव, बिना इसी यानम, यानम विनेव, यान यानी वाहन के बिना ही, नगारोहणम, नगा का मतलब होता है पर्वत को, नगा का मतलब क्या होता है? पर्वत को। आरोहणम यानी चढ़ना, तुम्हें यान यानी वाहन के बिना ही पर्वत के ऊपर चढ़ना है, यानी आपका भवन कहाँ है? पर्वत के शिखर पर है और तुम्हारे पास कोई वाहन भी नहीं है, इसलिए बिना वाहन के ही तुम्हें पर्वत के ऊपर चढ़ना है। बलम स्वकीयम भवति साधनम, बलम स्व, स्वकीयम बलम भवति साधनम, साधनम भवति यानी स्वकीयम यानी अपने स्वयं का, बलम यानी बल ही, भवति यानी है साधनम, तुम्हारा साधन क्या है? तुम्हारे स्वयं का जो आत्मबल है वही आपका साधन है। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, हमेशा आप आगे ही अपने चरणों को बढ़ाओ। तो एक बार अर्थ और देख लो, आपका जो निकेतन है, भवन है, वो पर्वत के शिखर पे, निश्चित रूप से पर्वत के शिखर पर है और तुम्हारे पास कोई ऐसा वाहन भी नहीं है जिससे तुम वहां पहुंच सको, इसलिए नगारो यानम नगारो, बिना किसी वाहन के ही तुम्हें पर्वत को आरोहण करना है, पर्वत पर चढ़ना है। और बलम स्वकीय भवति साधनम, भवति साधनम स्वकीय बलम, तुम्हारा जो बल है वही तुम्हारा साधन है। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, हमेशा अपने चरणों को, सदैव अपने चरणों को आगे बढ़ाओ। आगे देखिए, पथि पाषाणा विषमा प्रखरा हिंसा पसव परितो घोरा दुस सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। पथि यानी रास्ते में, पथि का मतलब क्या होता है? रास्ते में। पाषाणा विषमा प्रखरा, नुकीले पाषाण स्थित है, यानी नुकीले जो पाषाण है, पत्थर है, वो तीखे तेज जो पत्थर है वो है। और प्रखरा का मतलब टेढ़ा मेढ़ा, प्रखरा विषमा का मतलब क्या हो गया? टेढ़ा मेढ़ा। और पाषाणा यानी पत्थर के टुकड़े, प्रखरा यानी नुकीले। तो पथि यानी रास्ते में विषमा विषमा का अर्थ क्या हो गया? टेढ़े मेढ़ा। जो विषमापति टेढ़े मेढ़े रास्ते में पाषाणा प्रखरा, जो पाषाण के जो नकुले नुकीले टुकड़े हैं वो स्थित है। हिंसा पशव परितो घोरा, और हिंसक जो पशु है वो तुम्हें चारों तरफ से घेर रखा है। घोरा का मतलब क्या हो गया? घेरना। घोरा का मतलब क्या हो गया? घेरना। जो हिंसु हिंसक पशु है वो आपको चारों तरफ से घेर रखा है। सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम, सुदुष्करम खलु यद्यपि यद्यपि गमनम खलु सुदुष्करम, यद्यपि फिर भी, यद्यपि का मतलब क्या हो गया? फिर भी, यद्यपि गमनम सुदुष्करम यानी चलना जो जाना है वो निश्चित रूप से दुष्कर है, कठिन है, ठीक है ना। यद्यपि खलु या निश्चित रूप से गमनम सुदुष्करम, जो गमनम जो जाना वो बहुत ही कठिन है। सदैव पुरतो निदेही चरणम, फिर भी आप अपने जो चरण है उनको हमेशा आगे बढ़ाओ। यानी कवि कह रहा है कि तुम्हारे जो रास्ते हैं उसमें नुकीले टेढ़े मेढ़े जो रास्ता है उसमें नुकीले पत्थरों के टुकड़े हैं, हिंसक पशु चारों तरफ हैं, और तुम्हारा निश्चित रूप से जो गमन है, रास्ता है जाने का, वो निश्चित रूप से दुष्कर है, कठिन है, फिर भी तुम्हें हमेशा आगे बढ़ना है। आगे देखिए, जहीति भीति भज भज शक्तिम विदेही राष्ट्रे यथा अनुरुक्तम कुरु कुरु सततम देह स्मरणम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। जहित का मतलब होता है त्यागना। जहिति का मतलब क्या होता है? त्यागना। भीतिम यानी भय को, भज भज शक्तिम, भजो स्मरण करो अपनी शक्ति को, यानी भय को त्यागो। किसको आप? भीति जहिति, भय को त्यागो, भज भज शक्तिम और अपनी जो शक्ति है उसको भजन करो यानी याद करो, स्मरण करो। विदेही राष्ट्रे, विदेही राष्ट्रे यानी जो राष्ट्र है हमारा, जो राष्ट्र है उससे विदेही प्रेम करो, तथा अनुरुक्तिम, तथा अनुरुक्तिम उससे अनुरुक्त करो, उससे प्रेम करो, यानी राष्ट्र से क्या करो आप? प्रेम करो। कुरु कुरु सत्यम ध्येय स्मरणम, कुरु कुरु सत्यम ध्येय स्मरणम कुरु कुरु, करो करो यानी याद करो, स्मरण करो। सत्यम ध्येय स्मरणम, तुम्हारा ध्येय जो है, तुम्हारा जो, जो आपका इस उद्देश्य है, ध्येय का मतलब क्या होता है? उद्देश्य। जो आपका उद्देश्य है उसको आप सत्यम यानी बार बार, सत्यम का मतलब क्या हो गया? बार बार, कुरु कुरु स्मरणम, बार बार उसको स्मरण करो कि तुम्हारा ध्येय क्या है, इसको तुम बार बार स्मरण करो। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, हमेशा आपके कदम है उसको आगे बढ़ाओ, हमेशा आगे बढ़ते रहो। एक बार और देख लीजिए, जहीति भीति भय को त्यागो, भज भज शक्ति अपनी शक्ति का स्मरण करो। विदेही, विदेही का मतलब क्या हो गया?
विधेय का मतलब था करना। राष्ट्र राष्ट्र से तथा अनुरुक्तिम प्रेम करना, अपने राष्ट्र से प्रेम करो। कुरु कुरु सत्यम ध्येय स्मरणम, और अपना ध्येय है जो उद्देश्य है उसको बार बार स्मरण करो। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, हमेशा अपने जो चरण है उनको हमेशा आगे बढ़ाते रहो। इस प्रकार आपका ये पाठ है। आपको इसका हिंदी सरलार्थ देखना है। एक बार इसके कठिन शब्द देख लीजिए। चल चल चलना, पुरतो यानी आगे, निदेही चरणम बढ़ाना चरणों को, गिरि शिखरे पर्वत के शिखर पर, निज निकेतनम स्वयं का भवन, विनेव विना एव बिना इसी के, नगारोहणम पर्वत का आरोहण करना, स्वकीयम बलम अपने बल को, पथी यानी रास्ते में, पाषाणा यानी पत्थर के, विस्मा यानी टेढ़ा मेढ़ा, प्रखरा यानी कठिन, टेढ़ा मेढ़ा, विस्मा यानी टुकड़े, नकुले टुकड़े, हिंसा हिंसक पशव परितो घोरा पशु, सुदुष्करम अत्यधिक कठिन फिर भी गमनम चलना, जहिति यानी त्यागना, भीति यानी भय को, भज भज यानी भजना स्मरण करना, शक्तिम अपनी शक्ति को, विदेह यानी करो, राष्ट्र यानी राष्ट्र से, अनुरुक्ति यथा था अपने राष्ट्रीय प्रेम करो। अनुरुक्ति का मतलब क्या होता है? प्रेम। अनुरुक्ति का मतलब क्या होता है? प्रेम। कुरु कुरु सत्यम ध्येय स्मरणम, ध्येय यानी उद्देश्य, ध्येय का मतलब क्या होता है? उद्देश्य। स्मरण में स्मरण करो, सत्यम यानी बार बार, कुरु कुरु करो करो, सदैव पुरतो निदेहि चरणम। तो बेटा ये आपका पाठ हो गया है। पाठ में एक बार कठिन शब्द और देख लीजिए आप। पुरतो का मतलब होता है आगे, पुरतो का मतलब क्या होता है? आगे। निदेही का मतलब होता है रखो, गिरी शिखरे का मतलब होता है पर्वत की चोटी पर, निज निकेतनम का मतलब होता है अपना निवास, विनेव विनाही, नगारोहणम पर्वत पर चढ़ना, स्वकीयम अपना, पथि यानी मार्ग में, पाषाणा यानी पत्थर, विस्मा यानी असामान्य, प्रखरा यानी तीक्ष्ण नुकीले, हिंसा यानी हिंसक, परितो यानी चारों ओर, घोरा यानी भयंकर भयानक, सुदुष्करम अत्यधिक कठिनता पूर्वक, जहित छोड़ दो त्याग दो, भज यानी स्मरण करो, विदेही यानी करो, अनुरक्तिम प्रेम स्नेह, सत्यम लगातार, ध्येय स्मरणम उद्देश्य का स्मरणम। इस प्रकार ये आपका चतुर्थ जो पाठ था सदैव पुरतो निदेहि चरणम आपका पूरा हो चुका है। आपको इस पाठ का हिंदी सरलार्थ और कठिन शब्द आपकी पाठ्य पुस्तक जो है उसमें से उत्तर पुस्तिका में लिखना है और इसको ध्यान में रखना है। धन्यवाद बेटों।